Hello everyone, this is Harsha, welcome to my channel CryptoHindi. So hi guys, आज की वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है। सो आपको बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। सो, इस वीडियो में हम बात करेंगे, आप सबको पता है बिटकॉइन जो है it's a decentralise platform. So कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है। सो इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म में जो भी ट्रांजैक्शन हो रहा है सारा डिसेंट्रलाइज वे में हो रहा है। बट एक क्वेश्चन आता है, सो किसी के पास एक्स, आ, किसी को डबल स्पेंडिंग करने से एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म कैसे रोकते हैं एंड इस पर्टिकुलर यूजर के पास उतना बैलेंस अवेलेबल है या नहीं। सो वो, वो सारे डिटेल्स इस पर्टिकुलर नेटवर्क में कौन कंट्रोल कर रहा है। सो, इस वीडियो में मैं, मैं सारे डिटेल्स बताऊंगा कैसे बिटकॉइन में ट्रांजैक्शन वैलिडिटी कैसे चेक होता है। सो, सारा डिटेल्स एक्सप्लेन करूंगा। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए एंड कमेंट सेक्शन में आपका फीडबैक मेंशन कीजिए। So let's begin the video guys. So guys, आज की टॉपिक है how will bitcoin validate transactions. So इस पर्टिकुलर, अगर हम सेंट्रल अथॉरिटी लिया तो बैंक्स है। सो बैंक्स में mainly when coming to money, so अगर मनी स्पेंड करना है तो हमको थ्री मेजर थिंग्स कंसिडर करते हैं बैंक में। First one proof of ownership. So मतलब इस पर्टिकुलर अगर आप आपका अकाउंट में विड्रॉ करना है तो आपको एक चेक साइन करके देना होगा। सो, अगर आपका साइन मैच हो रहा है तो अब आपका प्रूफ ऑफ अथॉरिटी होगा एंड आपका प्रूफ ऑफ ओनरशिप होगा एंड आपका अमाउंट यूज कर सकते हैं। देन सेकेंड चेक है अवेलेबिलिटी ऑफ फंड्स। सो क्या आपका अकाउंट में सफिशिएंट बैलेंस है या नहीं है। सो अगर आप टेन थाउजेंड का चेक दिया, आपका अकाउंट में फाइव थाउजेंड है तो आपका चेक बाउंस हो जाएगा। So then final one, no other transaction using the same fund. So for example आपका अकाउंट में टेन थाउजेंड बैलेंस है, आपने थ्री डिफरेंट चेक्स साइन करके दिया five five thousand each. So इस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन में अगर सेम फंड्स मल्टीपल ट्रांजैक्शन के लिए यूज हो रहा है कि नहीं वो भी चेक करेगा इन बैंक्स में। बट ये सारा three important things, so double spending या प्रूफ ऑफ ओनरशिप के लिए क्रिप्टो में बिटकॉइन नेटवर्क में कौन वैलिडेट कर रहा है। सो, इस सभी चीज़ें का एक ही आंसर है, वो है UTXO। So unspent transaction output. So bitcoin का network mostly based on UTXO work होता है। सो UTXO का मतलब है अनस्पेंट ट्रांजैक्शन आउटपुट। सो इस पर्टिकुलर मैकेनिज्म के थ्रू ये सारा प्रॉब्लम्स इस पर्टिकुलर बिटकॉइन नेटवर्क में सॉल्व हो जाएगा। सो मेजर क्रिप्टो क्रिप्टोस भी इसी पर्टिकुलर UTXO मैकेनिज्म ही यूज कर रहे हैं फॉर ट्रांजैक्शन वैलिडिटी। सो अभी ये UTXO क्या है वो आपको एक्सप्लेन करूंगा in simple terms. So UTXO का फुल फॉर्म है अनस्पेंट ट्रांजैक्शन आउटपुट। सो अगर आपको बिटकॉइन नेटवर्क में सारा ट्रांजैक्शंस वैलिडेट करके सबका अकाउंट में कितना बैलेंस है कितना बैलेंस है करके चेक करने में इतना बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। सो, इसलिए इस पर्टिकुलर बिटकॉइन नेटवर्क में एक ही कॉन्सेप्ट है, वो है अनस्पेंड ट्रांजैक्शन आउटपुट। सो जो भी ट्रांजैक्शन, अगर मेरा वैलेट को जो भी क्रेडिट आया, फॉर एग्जांपल मुझे अभी मेरा वैलेट को टेन बिटकॉइंस आ गया, सो वो ट्रांजैक्शन को अनस्पेंड ट्रांजैक्शन आउटपुट कहते हैं। सो उसको एक पिगी बैंक में स्टोर करके हमारा अकाउंट में वैलेट में रहेगा। सो इस पर्टिकुलर सिनेरियो में एक पिगी बैंक का एग्जांपल ले रहे हैं। सो पिगी बैंक में हम जब भी पैसा सेव कर रहे हैं तो पिगी बैंक में सेव करते हैं। अगर हम उस पर्टिकुलर कैश को स्पेंड करना है तो हम पिगी बैंक को ब्रेक करते हैं। सो पिगी बैंक ब्रेक करने के बाद जो भी कैश है हम उसको यूटिलाइज कर सकते हैं एंड बट हम पिगी बैंक को फिर से क्लोज नहीं कर सकते। सो ये ओनली वन टाइम प्रोसेस होगा। So once piggy bank break होने के बाद फिर उसको हम ज्वाइन नहीं कर सकते एंड उसमें कैश नहीं डाल सकते। सो सेम मैकेनिज्म UTXO में भी काम रहेगा, काम करेगा। सो जो भी आपको ट्रांजैक्शंस आ रहा है, ईच ट्रांजैक्शन क्रेडिट आपको एक UTXO जैसा फॉर्म हो जाएगा आपका वैलेट में। फॉर एग्जांपल मेरा वैलेट में टेन इंडिविजुअल ट्रांजैक्शंस है, टेन टेन बिटकॉइंस ईच, एंड मेरा वैलेट बैलेंस है हंड्रेड बिटकॉइन। सो मेरे पास होगा hundred bitcoin split into ten individual UTXO, so each UTXO with ten BTC। So मतलब मुझे जो भी ट्रांजैक्शन क्रेडिट इनवर्ड आ रहा है वो मेरा UTXO होगा। सो अनस्पेंड ट्रांजैक्शन आउटपुट और मेरा पिगी बैंक। सो अगर मैं बिटकॉइन को स्पेंड करना है तो मैं किसी ना किसी पिगी बैंक को ब्रेक करके स्पेंड करना होगा। सो ताकि मेरा वंस पिगी बैंक ब्रेक होने के बाद मैं उसको फिर से वापस यूज नहीं कर सकता। सो सेम वे UTXO भी वंस एक बार स्पेंड होने के बाद उसको डबल स्पेंड नहीं कर सकते। सो, इसको सिंपल वे में बताने के लिए आपको एक एग्जांपल दिखा दूंगा। सो, इस एग्जाम्पल में मेरा वैलेट में फिफ्टीन हंड्रेड बिटकॉइंस है, जस्ट इमेजिनेशन गाइस। सो उतना बिटकॉइन तो नहीं है मेरे पास। So just an example, so मेरा वैलेट में टोटल टू ट्रांजैक्शंस आया। सो मेरे को दो फ्रेंड सेंड किया अमाउंट। सो मेरे पास टू ट्रांजैक्शंस है। सो फर्स्ट ट्रांजैक्शन है मेरा thousand BTC credit and second transaction है five hundred BTC credit. So मेरा टोटल वैलेट बैलेंस हो गया फिफ्टीन हंड्रेड बीटीसी। बट इस पर्टिकुलर सिनेरियो में मेरे पास टू UTXO है। सो फर्स्ट है thousand U T thousand BTC worth UTXO, second है five hundred BTC worth UTXO। So अभी जस्ट इमेजिन कीजिए मुझे सतोशी को एक इलेवन हंड्रेड बिटकॉइन सेंड करना है। सो, अगर आपको इलेवन हंड्रेड सेंड करना है तो मेरे पास कोई UTXO नहीं है जिस जिसमें इलेवन हंड्रेड का आउटपुट है। सो, मैं क्या करूंगा, अभी सिंपल सिनेरियो बता रहा आपको। सो इलेवन हंड्रेड सेंड करना है। सो फर्स्ट मैं क्या करूंगा, इस पर्टिकुलर फर्स्ट थाउजेंड बीटीसी वाला UTXO को मैं ब्रेक करूंगा एंड उसको सतोशी को एज ए वन इनपुट जाएगा इस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन में। सो एंड it it transaction अभी कंप्लीट नहीं हुआ। सो, अभी मुझे थाउजेंड हो गया और एक वन हंड्रेड बीटीसी भी देना होगा सतोशी को, क्योंकि टोटल मुझे सेंड करना है इलेवन हंड्रेड बीटीसी। सो अब मैं क्या करूंगा, सेकंड UTXO भी ब्रेक करेगा। सो मैं मतलब मैं नहीं हूँ, सो इसमें bitcoin network, so bitcoin network background में क्या चलता है आपको लाइव एग्जांपल में दिखा रहा है बस। सो सेकेंड ट्रांजैक्शन, सो अभी 1000 बिटकॉइन हो गया as a first input and second input मुझे हंड्रेड बीटीसी का चाहिए। सो मेरे पास 500 का UTXO है, सो 500 UTXO भी ब्रेक हो गया एंड सेकेंड इनपुट आ गया एंड एक आउटपुट हो गया सतोशी को 1100 बिटकॉइंस। सो अभी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। सो मेरे पास 1500 बिटकॉइंस था, मैंने ओनली 1100 बिटकॉइन सतोशी को सेंड किया, बट मेरा दोनों UTXO ब्रेक हो गया। सो अभी बाकी 400 फंड्स में क्या करूंगा, सो कहाँ गया? सो इस सेम पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन में अदर आउट और एक आउटपुट रहेगा, उसका आउटपुट का आउटपुट होगा 400 BTC and it will be another UTXO for Harsha. So फिर से मुझे और एक इनपुट आएगा। सो इस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन एंड में क्या होगा, सो मेरा टू UTXO ब्रेक हो जाएगा एंड सतोशी को 1100 BTC चले जाएगा एंड मेरे पास अनदर UTXO आ जाएगा with a value of 400 BTC। सो ये 400 BTC में फिर मैं फिर मुझे फ्यूचर में स्पेंड करना है तो मैं इसको स्पेंड कर सकता हूँ। सो अगर आपको सिंपली किसी को 400 BTC भेजना है, सो अभी मुझे और एक 400 विटालिक को भेजना है, सो अभी मैं क्या करूंगा, सिंपली मेरा सेकेंड 400 BTC का UTXO में ब्रेक ब्रेक हो जाएगा एंड मेरा इनपुट विटालिक हो जाएगा एंड विटालिक के पास 400 BTC क्रेडिट हो जाएगा। सो, ये सिंपल मैकेनिज्म है गाइस। सो जब भी आप कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं बिटकॉइन नेटवर्क में और मेजर क्रिप्टो UTXO फॉलो फॉलो करते हैं ब्लॉकचेन में, सो सेम मैकेनिज्म यूज होगा, only through inputs and outputs हमारा ट्रांजैक्शन जाएगा। सो इसमें कोई इस पर्टिकुलर सिनेरियो में सतोशी के पास मेरा हर्षा के वैलेट में 1500 है या नहीं, कोई चेक करने का जरूरत नहीं, क्योंकि मेरा अनस्पेंडेड ट्रांजैक्शन को मैं इधर स्पेंड कर रहा हूँ बस। So simple way, so unspend transaction को स्पेंड कर रहा है तभी मेरा ट्रांजैक्शन वैलिडिटी हो रहा है। सो इस पर्टिकुलर सिनेरियो में अगर मुझे 1600 BTC सेंड करना है तो मेरे पास 1600 BTC worth of UTXO नहीं है। सो टोटल वैलेट बैलेंस कंबाइन किया तो 1600 UTXO नहीं हो रहा है। सो मेरा ट्रांजैक्शन सक्सेस नहीं होगा। अगर सेम टाइम में मैं कोई दो टू यूजर्स को फिफ्टी इलेवन हंड्रेड BTC send करना है तो फर्स्ट ट्रांजैक्शन सक्सेस हो जाएगा, उसके बाद मेरे सेकंड UTXO में ओनली 400 BTC बचेगा एंड मैं इस 400 BTC को अनदर पर्सन को 1100 नहीं भेज सकता। सो इसीलिए डबल स्पेंडिंग का प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया इस पर्टिकुलर सिनेरियो में। सो, ये है गाइस आज का video all about UTXOs and unspent transaction output, इस पर्टिकुलर मैकेनिज्म बिटकॉइन में कैसे यूज होगा। सो, ये वीडियो आपको थोड़ा भी नया लगा है, कुछ नया नॉलेज सीखने को दिया तो मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक कीजिए एंड कमेंट सेक्शन में आपका फीडबैक जो है मेंशन कीजिए। And one more thing है, so thank you so much to one and all. So मेरा चैनल 1000 सब्सक्राइबर्स रीच हो गया within a time frame of 2 months, so that's a huge achievement for me. So thanks to everyone, so whoever supported this channel. So अभी अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मेरा चैनल में प्लेलिस्ट में सेक्शन में जाके आप देख सकते हैं बहुत सारा एजुकेशनल वीडियोस है, बिटकॉइन बिगिनर्स गाइड है, सो ये सारा एजुकेशनल वीडियोस है, सो थोड़ा इंकरेज कीजिए। So that's all guys, thanks for watching, जय हिंद।